क्या आपने भी दोस्तों अपने घर पर गमलों में बैंगन के पौधे लगाए हुए हैं और उन पर फल नहीं आ रहे हैं और आप इस समस्या से बहुत परेशान हैं? तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम कुछ ऐसे fertilizer लेकर आए हैं जिनसे बैंगन का पौधा फलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बता देते हैं कि आप किस तरह से वो fertilizer पौधे पर डालें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सामने जो पौधा आप देख पा रहे हैं ये बैंगन के फलों से पूरी तरह से लदा हुआ है। इस पर इतने ज़्यादा फल आए हुए हैं कि अपना ये वजन भी नहीं संभाल पा रहा। तो दोस्तों, आप भी चाहते हैं इसी तरह से कि हम अपने बैंगन के पौधे से ज़्यादा फल ले सकें और हमें उसके लिए क्या करना होगा, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम इसकी केयर टिप्स के बारे में जानेंगे और कुछ ऐसे fertilizer के बारे में जानेंगे जिनसे आपका पौधा एक बार में ही फलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इसकी केयर टिप्स के बारे में। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सर्दियों का मौसम चल रहा है, क्योंकि सर्दियों में सभी पौधे अपनी ग्रोथ को कम कर देते हैं और पौधे पर जो फल आते हैं वो बहुत छोटे आते हैं। तो दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं। दोस्तों, इस पौधे की ग्रोथ के लिए और ज़्यादा फल लेने के लिए दोस्तों हमें कुछ इसमें fertilizer की आवश्यकता होगी। तो fertilizer के रूप में जो हम इसमें खाद देते हैं वो खाद जड़ों के द्वारा पौधे तक पहुंचता है, तब जाकर पौधा हमें अच्छे से फल दे पाता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये बैंगन के पौधे की काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है सर्दियों के मौसम में भी, क्योंकि वैसे सर्दियों के मौसम में जो बैंगन के पौधे होते हैं वो अपनी ग्रोथ को बिल्कुल रोक देते हैं। तो मैं समय पर इसमें fertilizer का यूज करता हूं तो मेरा पौधा बिल्कुल इसने ग्रोथ नहीं रोकी, इसमें से ग्रोथ काफ़ी अच्छी निकल के आई है। इस पर फल तो आप देख ही रहे हैं। तो दोस्तों, इस पौधे में हमें सर्दियों में पानी भी कम देना चाहिए। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसमें हमें क्या करना है कि पंद्रह दिन बाद इसमें थोड़ा सा हमें खाद का यूज करना है। खाद हम इसमें डाल सकते हैं। खाद से होगा ये दोस्तों, इसकी ग्रोथ बढ़ेगी तेज़ी से। और ज़्यादा फल लेने के लिए दोस्तों इसमें हम पोटास का भी यूज कर सकते हैं। यदि दोस्तों आप ऑर्गेनिक सब्जियां खाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम इसमें बताएंगे ऑर्गेनिक fertilizer. और उससे दोस्तों हमारे पौधे पर जो फूल आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा फूल आएंगे। और जब पौधे पर ज़्यादा फूल आएंगे तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि पौधे पर ज़्यादा भी फल बनेंगे। सामने देख पा रहे हैं कि सर्दियों में भी ये पौधा कितने ज़्यादा इस पर जो फूल हैं वो खिल रहे हैं। अब इसमें से कुछ दिन बाद ये फलों में कन्वर्ट हो जाएंगे। दोस्तों, जब पौधे पर फूल आना शुरू हो जाए तो हमें करना क्या है कि हमें पौधे में ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं देना है। पानी हम नॉर्मल देंगे ताकि पौधा जो है कि अपने फूल ना गिराए। दोस्तों, इस पौधे की केयर ये है, जब हम ऐसा कर लेंगे तो जो पौधे पर जो फल बनेंगे वो काफ़ी बड़े फल बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा फल आएंगे। पौधा आपका कुछ इस तरह का दिखने लगेगा। तो दोस्तों, इस पौधे की केयर ये है। अब दोस्तों हम जान लेते हैं इस पौधे के लिए जो fertilizer हम लेकर आए हैं।
ये देखिए दोस्तों, सामने जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमने एक बाल्टी में आठ लीटर पानी भरा हुआ है। अब इसमें हम दोस्तों एक fertilizer बनाकर तैयार करेंगे बैंगन के पौधे के लिए। दोस्तों, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये हमने जायम ली हुई है, ये आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों, fertilizer बनाने के लिए आपको चाहिए थोड़ी सी जैम लेनी है आपको। ये आठ लीटर पानी में मैंने केवल दस ग्राम ली है यहाँ पर। दूसरी चीज़ दोस्तों जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये दोस्तों हमने मस्टर्ड के यानी कि सरसों की खली ली हुई है, जो कि आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, इसका काम ये है कि जब हम अपने पौधे में से fertilizer के रूप में डाल देते हैं तो पौधे में ये गर्माई बनाती है, तो इससे पौधा हमारा बहुत ही तेज़ी से ग्रो करता है और पौधे पर ज़्यादा फूल आते हैं। जब ज़्यादा फूल आएंगे तो पौधे पर ज़्यादा फल भी बनेंगे। और दोस्तों जो जैम है उससे पौधा हमारा हेल्दी रहता है, उससे भी ज़्यादा फूल आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से अब इन दोनों चीज़ों को हम आसानी से इसमें डाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमें बस इसमें आठ लीटर पानी में ये हमें सौ ग्राम ही लेनी है। दोस्तों, मैंने पूरी सौ ग्राम इसमें डाल दी है। डालने के बाद में दोस्तों इसे हम एक लकड़ी की सहायता से इसे घोल लेंगे। इसे घोलने के बाद में दोस्तों आठ लीटर पानी में आपको ये दोनों चीज़ें मिला देनी है। थोड़ा ज़्यादा पानी हो जाए तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, इसे घोलकर हम रख देते हैं। इस, इसे हम दो दिन के लिए दोस्तों हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अच्छी तरीके से ये जो fertilizer है हमारा बनकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, पूरे दो दिन हो चुके हैं और दो दिन बाद हमारा जो fertilizer था वो बनकर तैयार हो चुका है। अब इस fertilizer को हम अपने बैंगन के पौधे में आसानी से यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे टमाटर के पौधे में भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ fertilizer आपको इस तरह का ये नज़र आएगा। ये बनकर तैयार हो चुका है पूरी तरह से। तो अब इसे हम अपने पौधे में यूज कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए अपने पौधे में हम इसे अब डाले देते हैं। ये हमारे पौधे पर बहुत जल्दी काम करता है। तो अब इस बैंगन के पौधे में अब इस fertilizer को दोस्तों हम जल्दी से डाले देते हैं ताकि ये हमारे बैंगन के पौधे पर जल्दी से काम करना शुरू कर दे और हमें फल खाने को मिल सकें। तो चलिए दोस्तों, अब इसे हम जल्दी से इस बैंगन के पौधे पर डाले लेते हैं। हमने यहाँ पर दो से तीन पौधे अपने लिए लगाए हुए हैं, तो उनमें हम जल्दी से अब इसे डालेंगे। इस fertilizer को दोस्तों आप हर दस दिन बाद अपने पौधों में डालें तो पौधे इतनी तेज़ी से ग्रोथ करेंगे और उन पर फल और फूल दोनों ही ज़्यादा आएंगे। तो दोस्तों ये देखिए, हमने इसमें डाल दिया है, थोड़ा और डालेंगे इसमें पौधे के अनुसार से कि पौधा कितना बड़ा है उस अनुसार से हम fertilizer पौधे में डालेंगे। हमने एक पौधे में डालकर यहाँ पर तैयार कर दिया है, पौधा आपको इस तरह का कुछ नज़र आ रहा होगा। तो अब चलिए दोस्तों, आग दूसरे पौधे में भी हम आसानी से अब इसे डाले लेते हैं।
दोस्तों, इस fertilizer से आप केवल 1 महीने के बैंगन के पौधे से फल प्राप्त कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर ये fertilizer बैंगन के पौधे में डालकर तैयार कर दिया है। आप छोटे से बैंगन के पौधे पर ज़्यादा फल प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। यदि दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.